हाउ फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope you are fine. आज की वीडियो में बात करेंगे cheque bounce के केस में। ऐसा देखा गया है कि जिस व्यक्ति के खिलाफ हमने केस फाइल करा होता है वो व्यक्ति कोर्ट में आने से बचता है, वो कोर्ट में आना ही नहीं चाहता। तो उसको कोर्ट में कैसे बुलाएं? आपका केस ऐसे डिले होता जाता है, ना तो आपको पैसे वापस मिलते हैं ना ही आपको इंसाफ मिलता है। आप उसको कैसे लाएं कोर्ट में, यही वीडियो आज की इस टॉपिक पे ही है। आप, आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा, प्लीज़ करते हैं बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी कोई वीडियो लेकर आऊँगा आपके पास नोटिफिकेशन आएगी, उसको देख लेना। आप मेरे से डायरेक्ट बात करना चाहते हैं कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Appointment का लिंक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी से। सो दोस्तों, cheque के केस में बेसिकली होता क्या है कि कोर्ट जो है सम्मन जारी करती है कि उसको, यानी कि अभियुक्त को सम्मन जारी करा जाता है। तो वो अक्यूज क्या करता है, पुलिस वाले को पैसे देकर वो कोर्ट में सम्मन वापस भेज देता है कि उसको पहुंचे ही नहीं। अब इस केस में कोर्ट उसके खिलाफ जो है बेलेबल वारंट जारी कर देती है सम्मन इशू होने के बाद। फिर वो बेलेबल वारंट को भी वापस भेज देता है, वो कहता है मैं घर पे हूँ ही नहीं। ओके, फिर कोर्ट जो है नॉन बेलेबल वारंट जारी करती है। अगर वो व्यक्ति फिर भी नॉन बेलेबल वारंट के जारी होने के बाद भी कोर्ट में नहीं आ रहा, यानी कि वो भागता फिरता है, वो आना ही नहीं चाहता, तो आपके पास क्या राइट है, आप क्या कर सकते हो? देखिए दोस्तों, आप एक एप्लीकेशन लगा सकते हो धारा बयासी के अंदर सीआरपीसी के तहत। धारा बयासी Section 82 क्या कहता है, प्रोक्लामेशंस के, यानी कि उपघोषणा से। उपघोषणा क्या होती है? उपघोषणा होती है कि किसी की शहर में एक उपघोषणा कर दी जाती है कि इस व्यक्ति को इस तारीख को इस कोर्ट में हाजिर होना है, यानी कि जहाँ पे ज़्यादा पब्लिक हो वहाँ पे ऐसी को प्रोक्लामेशन चिपका दी जाती है। ओके, सो आगे उसके घर के बाहर भी प्रोक्लामेशन चिपका जा चिपका दी जाती है, यानी कि उपघोषणा उसके घर के बाहर भी एक लगा दी जाती है और एक कोर्ट के बाहर भी लगती है। सो, दोस्तों, न्यूज़पेपर में भी उसके शहर के जितने भी नज़दीकी न्यूज़पेपर होंगे उसमें भी प्रोक्लामेशन यानी कि उपघोषणा को चिपका दिया जाता है। ये धारा बयासी की एप्लीकेशन आप लगा सकते हो। बेसिकली उपघोषणा का यानी कि प्रोक्लामेशन का यही मोटिव है कि उस व्यक्ति को इस तारीख को कोर्ट में हाजिर होने के लिए कोर्ट कह रही है, उसको आना है। अगर प्रोक्लामेशन के बाद भी वो व्यक्ति कोर्ट में आता ही नहीं है, वो आना ही नहीं चाहता, सो इस केस में धारा तिरासी यानी कि 83 के तहत जो है उसकी प्रॉपर्टी को जब्त करने का प्रावधान भी है। कोर्ट जो है उस उसकी प्रॉपर्टी को, जो भी उसका घर है उसको जब्त कर सकती है, उसको अपनी हिरासत में ले सकती है। प्रॉपर्टी कोई भी हो सकती है, चाहे वो मूवेबल हो चाहे वो इमूवेबल हो। अचल और अचल संपत्ति दोनों तरह की संपत्तियों को जो है कोर्ट अटैच कर सकती है। अचल संपत्ति के केस में जो है कोर्ट एक रिसीवर अपॉइंट करेगी, ओके, और चल संपत्ति के केस में कोर्ट जो है उसको अपनी पोजेशन में ले सकती है, कोर्ट अपने पास रख सकती है। अगर ऐसा करने का उनका मोटिव यही है कि कोर्ट जो है, जो व्यक्ति है, जो अक्यूज्ड है, वो कोर्ट में हाजिर हो। अगर जिसकी प्रॉपर्टी जब्त कर ली जाएगी वो ऑब्वियस है कि वो कोर्ट में आएगा ही आएगा, ठीक है। अगर वो फिर भी नहीं आता तो क्या हो सकता है? देखिए दोस्तों, अगर वो फिर भी नहीं आता तो कोर्ट उसकी प्रॉपर्टी को बेचकर आपको पैसे दे दिए दे दिए जाएंगे जो आपके पैसे बनते हैं, जो आप जिसके लिए आपने केस करा है उसकी प्रॉपर्टी को बेचकर कोर्ट जो है उसकी प्रॉपर्टी को सेल करेगी, वो पैसे आपको दे देगी। सो दोस्तों, धारा बयासी और धारा तिरासी की एप्लीकेशन ज़रूर लगाएं अगर वो व्यक्ति जो है कोर्ट में आ ही नहीं रहा। ओके, पहली है धारा बयासी प्रोक्लामेशन, यानी कि उसको प्रोक्लामेट ऑफेंडर जो है देने के लिए, दर्जा देने के लिए, और धारा तिरासी में उसकी प्रॉपर्टी जब्त करने के लिए अगर वो व्यक्ति है उसके आपके पैसे वापस ही नहीं देना चाहता। सो, अगर आपको एक छोटी सी वीडियो अच्छी लगी उस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी डाउट है आपके मन में मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन ज़रूर करें। हो सके उसके ऊपर अलग से वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा और एनी अदर टॉपिक आपको जो अच्छा लगता है वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
लीगल एजुकेशन और नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख सको।